नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश Panchayat raj अधिनियम 1947 की सेक्शन 102, 103 एंड 104 के संदर्भ में। कृपया करके आप लोग अपने बेयर एक्ट में ये सेक्शंस निकाल लीजिए। पहले हम बेयर एक्ट से धारा को पढ़ेंगे और फिर उसको सम, समझते चलेंगे। दोस्तों, सेक्शन 102 इसमें अपील्स का प्रावधान किया गया है। पहले बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं। इस अधिनियम के अथवा किसी नियम अथवा उपविधि के अधीन ग्राम Panchayat द्वारा दिए गए आदेश अथवा निर्देश से क्षुब्ध कोई व्यक्ति जब तक अन्यथा नियत न किया गया हो, ऐसे आदेश अथवा निर्देश के दिनांक से 30 दिन के भीतर जिसमें उसकी प्रतिलिपि प्राप्त करने के लिए अपेक्षित समय सम्मिलित नहीं होगा, नियत प्राधिकारी को अपील कर सकता है, जो उक्त आदेश या निर्देश को परिवर्तित, रद्द अथवा पुष्ट कर सकता है और अपील करने वाले व्यक्ति को या उसके विरुद्ध बाद व्यय भी अधिनिर्णित कर सकता है। देखिए, धारा 102 में अपील का प्रावधान किया गया है कि अगर इस एक्ट यानी कि जो उत्तर प्रदेश Panchayat raj अधिनियम 1947 है, इस एक्ट के अंतर्गत या इसके अंतर्गत जो रूल्स हैं उसके अंतर्गत या कोई बाइला है उसके अंतर्गत कोई आदेश दिया गया किसी व्यक्ति को ग्राम Panchayat द्वारा और वो व्यक्ति उससे संतुष्ट नहीं है, उससे पीड़ित है, उससे क्षुब्ध है, उससे एग्रीव्ड है, तो वह व्यक्ति क्या करेगा, अपील कर देगा। जो वो आदेश मिलेगा ग्राम Panchayat का, उस आदेश के 30 दिन के अंदर अंदर उसे अपील करनी होगी और वो अपील करेगा नियत प्राधिकारी को, प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी को। ठीक है, ये 30 दिन जो हैं इसमें प्रतिलिपि प्राप्त करने का जो समय है वो नहीं मिलेगा, वो नहीं शामिल होगा। क्योंकि ऐसा होता है ना, मान लीजिए आपने आपको आपके खिलाफ कोई आदेश आया, मान लीजिए ग्राम Panchayat की तरफ से, अब आप उस आदेश की प्रतिलिपि प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको वो मिल ही नहीं पाई, आपको हफ्ता भर उसी में लग गया। तो ये है कि प्रतिलिपि प्राप्त करने का समय उसमें ऐड नहीं करते हैं और बाकी आदेश के दिनांक से 30 दिन के भीतर भीतर एग्री पर्सन को अपील करनी होगी, प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी को अपील करेगा। ठीक है, और प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी अपील करने वाले व्यक्ति को या उसके विरुद्ध बाद व्यय भी अधिनिर्णित कर सकता है, यानी कि वो कॉस्ट अवार्ड कर सकता है। ठीक है, तो मेन यही है कि 100 धारा 102 में अपील का प्रावधान किया गया है। इसमें आपको जो ध्यान बात रखनी है वो ये मुख्य बात ये है कि आपको 30 दिन ध्यान रखना है कि 30 दिन के भीतर।
आगे आते हैं उपधारा दो पर। इसमें कह रहे हैं कि नियत प्राधिकारी यदि उचित समझे तो वह उपधारा एक में अपील के लिए अनुज्ञात अवधि को बढ़ा सकता है। अब यहाँ पर जो पीरियड है उसको एक्सटेंड करने की बात आ रही है कि भाई कोई व्यक्ति था, मान लीजिए उसके कोई सफिशिएंट काज था, वो किसी वजह से तीस दिन के भीतर अपील नहीं कर पाया, तो प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी अगर उचित समझे तो अपील के लिए इस अवधि को बढ़ा सकती है। उपधारा आगे आते हैं उपधारा तीन पर। उपधारा एक के अधीन नियत प्राधिकारी का निर्णय अंतिम होगा और उस पर किसी विधि न्यायालय में कोई आपत्ति नहीं की जाएगी। ये बात आपको मुख्य रूप से ध्यान रखनी है एक एडवोकेट होने के नाते कि जो उपधारा एक के अंतर्गत, यानी कि धारा 102 की उपधारा एक के अंतर्गत जो प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी का डिसीजन होगा वो फाइनल होगा और उस पर किसी विधि न्यायालय में आपत्ति नहीं की जाएगी। The decision of the prescribed authority under subsection one shall be final and shall not be questioned in any court of law. Okay, आगे आते हैं सेक्शन 103 पर। इसमें कह रहा है कि कतिपय मामलों में अभियोजन का निलंबन, suspension of prosecution in certain cases. ठीक है, कुछ निश्चित मामले ऐसे हैं उसमें प्रोसिक्यूशन सस्पेंड हो जाएगा, अभियोजन का निलंबन कर दिया जाएगा। इसे पढ़ लेते हैं। यदि धारा 102 में किसी आदेश अथवा निर्देश के विरुद्ध कोई अपील की गई हो, ठीक है, धारा 102 में जो अपील वाला प्रावधान है, किसी आदेश के अथवा निर्देश के विरुद्ध कोई अपील की गई हो तो ऐसे आदेश अथवा निर्देश को प्रवृत्त करने के लिए कोई कार्यवाही और उसके उल्लंघन के लिए कोई अभियोजन नियत प्राधिकारी के आदेश से अपील के निर्णय होने तक निलंबित किया जा सकता है। आपको बात समझ में आई? देखिए, मान लीजिए कोई आपका क्लाइंट है, आप एडवोकेट हैं, आपका कोई क्लाइंट है, उसके खिलाफ ग्राम Panchayat ने कोई ऑर्डर पास किया। आपने कहा ठीक है भाई, ग्राम Panchayat ने तुम्हारे खिलाफ ऑर्डर पास करा है, मैं अपील कर ले रहा हूं इसकी प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी को। आपने उस आदेश के खिलाफ प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी को अपील करी, तो जब आप अपील करेंगे तो ग्राम Panchayat ने जो ऑर्डर दिया था क्या वो एग्जीक्यूट किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। इस धारा में यही बात बतला रहे हैं 103 में कि यदि धारा 102 में किसी आदेश अथवा निर्देश के विरुद्ध कोई अपील की गई है तो ऐसा आदेश अथवा निर्देश प्रवृत्त करने के लिए कोई कार्यवाही और उसके उल्लंघन के लिए कोई अभियोजन नियत प्राधिकारी के आदेश से अपील के निर्णय होने तक निलंबित किया जा सकता है। तो उसके लिए जो आदेश ग्राम Panchayat ने पारित किया था वो प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी के आदेश से उसे सस्पेंड कर दिया जा सकता है कि भाई अभी इसकी अपील चल रही है मामले की, तो अभी फिर हम इस आदेश को इन्फोर्स नहीं करेंगे।
अपील का डिसीजन आने दीजिए, फिर देखते हैं क्या होता है। तो ये होगा जो कार्य जो भी होगा ये नियत प्राधिकारी के आदेश से होगा, ठीक है। और यदि अपील में ऐसे आदेश या निर्देश रद्द कर दिया जाए तो उसकी अवज्ञा को अपराध नहीं समझा जाएगा। अब अपील में क्या हुआ, प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी ने वो आदेश जो था उसे रद्द कर दिया, तो फिर उसकी अवज्ञा को अपराध नहीं समझा जाएगा। भाई जब प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी ने अपील में सुन के उस आदेश को रद्द कर दिया तो फिर ठीक है, वो खत्म हो गया मामला। आगे आते हैं सेक्शन 104 पर, अपराध को शमन करने की शक्ति, power to compound offences. Bare act से पढ़ लेते हैं इसे। तदर्थ बनाए गए किसी नियम के अधीन रहते हुए ग्राम Panchayat किसी आपराधिक बात के संस्थित किए जाने के पूर्व या पश्चात इस अधिनियम के अथवा इसके अधीन बनाए गए किसी नियम अथवा उपविधि के विरुद्ध किए गए अपराध का समन ग्राम Panchayat की ऐसी धनराशि जो नियत की जाए कि नकद भुगतान किए जाने पर कर सकती है। Subject to any rule made in this behalf, a gram panchayat may either before or after the institution of any criminal case compound an offence against this act or any rule or by law made thereunder on payment of such sum in cash to the gram panchayat as may be prescribed. देखिए इसमें क्या है कि किसी व्यक्ति ने कोई अपराध करा, ठीक है, अब उस व्यक्ति के विरुद्ध या तो आपराधिक बात कर दिया गया है या नहीं किया गया है, यानी कि उस व्यक्ति के विरुद्ध क्रिमिनल केस होने से पहले या बाद में वो अपने अपराध का समन कर, कर लेता है। अपराध का समन का मतलब क्या है कि ग्राम Panchayat को वो एक शमन शुल्क दे देगा, ठीक है, एक कंपाउंडिंग फीस दे देगा कि मेरे इस अपराध का शमन कर दिया जाए, तो कंपाउंडिंग फीस देने से उसके अपराध का समन हो जाएगा, मतलब वो एक तरीके से अपराध से उसे छुटकारा मिल गया। जैसे कहते हैं ना कि आप पाप पाप करें आपने और आप गंगा जी में नहाए आए तो आप अपने सारे पाप धो आए, आपको उन पापों से छुटकारा मिल गया। कुछ कुछ वैसे ही समझ लीजिए कि जैसे किसी व्यक्ति ने कोई अपराध करा तो उसने उस अपराध के बदले में एक फीस अदा कर दी, एक जुर्माना अदा कर दिया, एक उसे कहेंगे समन शुल्क अदा कर दिया, तो उसे उसके अपराध से छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है। इसे आप फिर से फिर से पढ़ लीजिए, समझ में आ जाएगा। तदर्थ बनाए गए किसी नियम के अधीन रहते हुए ग्राम Panchayat किसी आपराधिक बात के संस्थित किए जाने के पूर्व या पश्चात इस अधिनियम के अथवा इसके अधीन बनाए गए किसी नियम अथवा उपविधि के विरुद्ध किए गए अपराध का समन ग्राम Panchayat को ऐसी धनराशि जो नियत की जाए कि नकद भुगतान किए जाने पर कर सकती है। भुगतान नकद करना पड़ेगा।
आगे कह रहे हैं जब किसी अपराध का शमन किया गया हो तो अपराधी यदि वह अभिरक्षा में हो छोड़ दिया जाएगा। भाई जो उसने अपराध करा था उसके बदले में उसने भुगतान कर दिया तो क्या किया जाएगा, उसे छोड़ दिया जाएगा। और इस प्रकार समित अपराध के संबंध में उसके विरुद्ध अग्रेतर कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। ठीक है, आगे कह रहे हैं इस धारा के अधीन शमन के रूप में भुगतान की गई समस्त धनराशियां गांव निधि में जमा कर दी जाएंगी। तो ये जो भी पैसा जमा मिलेगा ये सब गांव निधि में जमा कर दिया जाएगा। धन्यवाद।